हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम जा रहे हैं गोमती नगर घूमने। उत्तराखंड महोत्सव लगा हुआ है जहां पर हम जाएंगे और आप सभी को हम वहां का पूरा वीडियो दिखाएंगे, एक एक स्टॉल आपको दिखाएंगे। आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा दोस्तों, क्योंकि ये दिवाली का सीजन आ गया है और अगर दिवाली में आप कुछ भी खरीदना चाहते हैं कम दाम में तो आप बिल्कुल वहाँ जाइए। वहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो कि बहुत अच्छी और बहुत कम रेंज में है। तो ये उत्तराखंड महोत्सव लगा हुआ है गोमती नगर में, तो आज वहीं हम जा रहे हैं और हमें पता चला है कि वहाँ पर चीज़ें बहुत सस्ती हैं, तो आज हम जा करके वहाँ देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे कि वहाँ पर कौन सी चीज़ें किस रेट में मिल रही हैं दोस्तों।
तो आ गए हैं हम लोग गोमती नगर। ये गोमती के तट पर, गोमती के किनारे पर महोत्सव लगा हुआ है, उत्तराखंड महोत्सव लगा हुआ है दोस्तों। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत अच्छा है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको बहुत कम रेंज में मिलने वाली हैं। अगर आप लखनऊ में रहते हैं, लखनऊ के रहने वाले हैं, तो बिल्कुल आप यहाँ पर जाइए और यहाँ से जो भी ख़रीदना है, आप अगर ऊलन में कुछ भी ख़रीदना चाह रहे हैं तो ऊलन में भी आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी और बहुत ही कम रेंज में भी मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर सब उत्तराखंड के ही लोग आए हुए हैं और अपना स्टॉल लगाए हुए हैं। और यहाँ पर आपका मन बहलाने के लिए यहाँ पर उत्तराखंड के लोग आए हुए हैं जो कि प्रोग्राम भी कर रहे हैं। बहुत अच्छा स्टेज बनाया गया है, डांस भी हो रहा है और बहुत सारे कपड़े भी यहाँ पर मिल रहे हैं। ऊलन में भी कपड़े मिल रहे हैं, लड़कियों के लिए कपड़े हैं, लड़कों के लिए जैकेट वगैरह ऊलन में बहुत अच्छा अच्छा सामान है, लेगी वगैरह भी है ऊलन में। काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पर हैं जो कि देखने को मिली हैं मुझे। मैं यहाँ पर आई हूँ और मिठाई भी, ये पहाड़ों पे जो मिठाई खाई जाती है वो मिठाई भी यहाँ पर है। और स्कूल के बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी अच्छी यहाँ पर बुकें भी मिल रही हैं और बहुत सारा सामान है जो कि एंटिक है, एकदम नया है। बच्चे देखकर बहुत खुश होंगे। अगर बच्चे हैं छोटे तो आप बिल्कुल बच्चों को भी लेकर के जाइए यहाँ पर। और यहाँ झूले वगैरह भी लगे हुए हैं, तो बच्चे भी यहाँ आकर के बहुत खुश हो जाएंगे। और जो किताबें कहीं नहीं मिलेंगी वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, क्योंकि ये एक प्रकार का बुक बाज़ार बना हुआ है जो कि लगा हुआ है यहाँ पर। और हम लोग बिल्कुल रोड पे ही चल रहे हैं और अभी हम अंदर की तरफ बढ़ रहे हैं और अब हम अंदर जाएंगे और देखेंगे कि वहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें मिल रही हैं और हम आपको एक-एक स्टॉल पर ले चलेंगे। अभी तो हम रोड पर का ही आपको दिखा रहे हैं, ये रोड पे जो दुकानें लगी हुई हैं वही हम आपको दिखा रहे हैं। और लोगों को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ सभी बच्चों को लेकर के भी आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर किसी बच्चे के खोने का भी डर नहीं है और बहुत अच्छा है, बहुत सजावट भी हो रखी है जिसे देखकर बच्चे बहुत खुश होंगे। और ये लक्ष्मण झूला मैदान है जो कि गोमती नगर में है और वहीं पर ये उत्तराखंड का महोत्सव भी लगा हुआ है, जहाँ पर उत्तराखंड के लोग बहुत सारा सामान लेकर के आए हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया सा सामान लेकर के आए हैं और यहाँ के लोग खरीदारी भी कर रहे हैं क्योंकि सामान भी बहुत महंगा नहीं है, बहुत कम रेंज में सामान भी दे रहे हैं तो कम पैसे में अच्छी क्वालिटी भी आपको मिल जाएगी। तो आप एक बार यहाँ पर ज़रूर आइए। आप लोग देख सकते हैं कि झूले भी लगे हुए हैं और बच्चे झूला झूल रहे हैं और छोटे बड़े बच्चे सभी के लिए सबका मनोरंजन यहाँ पर हो जाएगा बहुत अच्छे से। और अंदर की तरफ भी हम लोग बढ़ेंगे तो देख सकते हैं बाहर की तरफ ये गेट बना हुआ है और गेट से ही दिखाई दे रहा है कि ये जो मेला लगा हुआ है, महोत्सव जो लगा हुआ है, ये कितना बड़े फील्ड में लगा हुआ है और बिल्कुल भी यहाँ धक्का मुक्की भी नहीं है। बहुत शांत माहौल है और बहुत अच्छी म्यूज़िक भी यहाँ पर बज रही है क्योंकि यहाँ पर उत्तराखंड के जो भी बच्चे आए हुए हैं, जो भी लड़के लड़कियाँ आए हुए हैं, वो सब डांस वगैरह कर रहे हैं और बहुत सारी वहाँ पर चेयर वगैरह भी लगी हुई हैं। अभी हम आगे आपको सब कुछ दिखाएंगे और आप वहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। बढ़िया बैठ करके आप प्रोग्राम का आनंद ले सकते हैं। ये जैकेट वगैरह हैं जो कि लगे हुए हैं और हम सभी लोग देख रहे हैं। यहाँ से कुछ सामान भी हमने यहाँ से ख़रीदा है और आगे भी हम आपको अभी स्टॉल और भी दिखाएंगे। तो ये कुर्तियाँ हैं जो कि वूलन में है और बहुत अच्छी डिज़ाइन में है कुर्तियाँ। आगे से बढ़िया से स्टोन वगैरह भी लगे हुए हैं और ये जो कुर्तियाँ हैं ये साढ़े तीन सौ में एक दे रहे हैं और बहुत अच्छा कपड़ा है और इसमें डिज़ाइन भी बहुत अच्छी अच्छी हैं। हर कलर में आपको कुर्तियाँ यहाँ पर मिल जाएंगी। तो हर साइज़ की कुर्तियाँ भी हैं यहाँ पर, आप चाहें तो एक्सेल, मीडियम, स्मॉल जो भी लेना चाहें वो ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे अच्छे कलर भी हैं यहाँ पर। हमने बहुत सारी कुर्तियाँ देखी हैं और तीन चार कुर्तियाँ हमने खरीदी भी हैं जो कि मुझे बहुत पसंद आई थी, तो वही मैंने ले ली है। तो बिटिया भी अपने लिए देख रही हैं, वो भी अपने लिए पसंद कर रही हैं और यहाँ बिल्कुल भी भीड़ नहीं है, आप आराम से शांति से उसको देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। खाने के लिए यहाँ पर जगह जगह पर स्टॉल लगे हुए हैं, भुट्टे भी जगह जगह पर मिल रहे हैं। अगर आपका कुछ भी खाने का मन है, भेलपूरी वगैरह भी यहाँ पर मिल रही है। ये लड़कियों के लिए जैकेट वगैरह भी जो मिडी टाइप की फ्रॉकें होती हैं वो मिडी भी यहाँ पर मिल रही हैं और बहुत कम रेंज में है, तीन तीन सौ में ये मिडी दे रहे हैं। और ये स्टॉल लगा हुआ है, काफ़ी दिन हो गया है, शायद ये सत्ताईस अक्टूबर से लगा हुआ है। और यहाँ मैंने पता किया है तो सत्ताईस अक्टूबर से ये लोग अपना यहाँ पर मेला लगाए हुए हैं, महोत्सव इनका चल रहा है और भारी तादाद में लोग आते हैं यहाँ पे, ख़रीदारी भी करते हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं कि ये उत्तराखंड के लोग ही आकर के यहाँ पे प्रोग्राम कर रहे हैं। बाकायदा डीजे वगैरह लगा हुआ है, स्टेज बहुत प्यारा सा सजा रखा है इन्होंने और यहाँ पर सभी लोग बैठे हुए हैं। सबके बैठने के लिए यहाँ पर चेयर की भी सुविधा है, सभी चेयर पे बैठे हुए हैं। और जो भी सामान खरीदते हैं, थक जाते हैं तो वो लोग अपना चेयर पे बैठ के आराम कर लेते हैं। और ये देखिए, ये भी कुर्तियाँ लगी हुई हैं, ये भी बहुत अच्छी कुर्तियाँ हैं। साड़ियाँ भी यहाँ पे मिल रही हैं, साड़ी का भी बहुत महंगा रेंज नहीं है। ये साड़ियाँ यहाँ पर जो लगी हुई हैं हमने देखा है, कॉटन की साड़ियाँ हैं, दो दो सौ रुपये में साड़ियाँ भी मिल रही हैं। और यहाँ पर बहुत सारे दिए भी मिल रहे हैं जो कि दिवाली के टाइम पे लोग ख़रीदारी करते हैं। डेकोरेशन की जो चीज़ें होती हैं, झालर वगैरह भी यहाँ पर मिल जाएंगी आपको। अगर आप यहाँ पर झालर देखना चाहेंगे तो आप लोग ज़रूर बिल्कुल जाइए गोमती नगर के तट पे। ये गोमती नदी के तट पे है, गोमती नगर में लक्ष्मण मेला मैदान में ये उत्तराखंड महोत्सव चल रहा है। और अब हम फिर से आए हुए हैं क्योंकि बिटिया को कुछ सामान लेना है तो हम इस दुकान पे फिर से आए हैं। बुक बाज़ार जो है, जो मैंने पहले भी आपको दिखाया है। और यहाँ पर सामान पचास रुपए से स्टार्ट है और उसके ऊपर चार सौ पाँच सौ तक की आपको सामान मिल जाएगा। तो ये सारा स्टॉल है जो कि हम आपको दिखा रहे हैं। हर जगह के लोग यहाँ पर आए हैं, अपना अपना स्टॉल लगाए हैं। रजाई कंबल वगैरह भी बहुत सारा यहाँ पर मिल रहा है, मैट भी है यहाँ पर, कुछ भी ऐसा बाकी नहीं है जो कि यहाँ पे नहीं है। जो भी घर में डेकोरेशन के लिए चीज़ें इस्तेमाल में आती हैं वो सारी चीज़ें भी यहाँ पर हैं। और यहाँ पर आप घूम घूम के आराम से शॉपिंग कर सकते हैं, बिल्कुल आपको थकान महसूस नहीं होगी। अगर छोटे बच्चे हैं आपके साथ तो आप बिल्कुल बच्चों को उतार दीजिए, बच्चे भी खूब एंजॉय करेंगे क्योंकि यहाँ बहुत बड़ा फील्ड भी है और बच्चे बिल्कुल आपको तंग नहीं करेंगे। तो एक बार यहाँ पर ज़रूर जाइए। और अब हम आ गए हैं खाने पीने के स्टॉल पे क्योंकि बच्चों का मन है कुछ खाने का, तो इसलिए हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो देख सकते हैं आप लोग, तंदूरी चाय है, तंदूरी कॉफ़ी है और बहुत सारा तंदूरी मसाला, तंदूरी लड्डू, दुनिया भर का चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगी। और उत्तराखंड के सारे पकवान आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप लोग अगर उत्तराखंड के पकवान नहीं देखे हैं तो बिल्कुल यहाँ पे आइएगा और आप लोग उत्तराखंड के पकवान भी देखिएगा। और मैंने यहाँ पर चूरमा खाया है जो मुझे बहुत पसंद आया है। मूंग की पकौड़ियाँ भी यहाँ पर हैं, मूंग की पकौड़ियाँ भी मैंने खाई हैं यहाँ पर, तो वो भी मुझे बहुत टेस्टी लगी हैं। और सबसे अच्छा मुझे लगा है जो लड्डू होता है जिसको कहते हैं चूरमा, तो चूरमा मैंने खाया है। चूरमा चालीस रुपए का एक लड्डू है और वो खाने में बहुत टेस्टी है। एक लड्डू खाएंगे तो आपका पेट भर जाएगा और बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। बच्चों के खाने के लिए यहाँ पर जो भी पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह है सब कुछ यहाँ पर मिल रहा है।